ठीक पहले खटना हमाचल पर्देश में खटी जिसकी कोई कलपना भी नहीं कर सकता था छे कांग्रेस के बिदायकों ने क्रोस पोर्टिंग कर दी क्रोस पोर्टिंग की उसके अगले दिन बजट पास होना था अगर बजट पास ना होता तो सरकार गिर जाती और बजट आम लोगों के लिए बजट था ग्रीन लोगों के लिए बजट था किसान के लिए बजट था जिसकी आर्थिक सम्रिद्धी को हम मजबूत करना चाहते हैं मैं पठारियाजी के पास ओफिस में बैठा हुआ था पठारिया जी लॉग के ग्याता है तब ही मैंने कहा इधियास पठारिया जी को याद रखेगा इनकी इमानदारी के लिए इधियास पठारिया जी को इनकी जज्मेंट के लिए इधियास रखेगा मुझे खबर मिली हम भारत्य जंता पार्टी के नेता जो सत्ता की भूग में पागल हुए थे अंदर नारे लगा रहे थे और हम इनके कमरे में बैठे हुए थे खबर मिली कि मुख्या मंतरी जी ने स्टीफ़ा दे दिया ना मुझे चान करी ना तरह तरह क्यों फ़ाफ राएगी इस मेंने जब यह बास सुनी मैंने का मैं क्यों स्टीफ़ा दूंगा हमारे पास मजोटी है पठाणिया जी ने का जो कानून बोलता है मैं कानून का रक्षक हूँ, एमांदारी से फैंसरा करूंगा और परिभाशा जो मैं लिखके जाओंगा उसको कोई बदल भी नहीं पाएगा, इसके लिए कुणारी जीजिए मैं वहारे बाद देता हूँ. सारे चैनलों में स्टीफा, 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 मैं आप लोगों के बजट का रिपलाई देने के लिए त्यारी कर रहा हूँ. सारे जगह से फोन आये कि आपने स्टीफा दे दिया, मैंने कहा मैं तुम बजट पास करना चालता हूँ. क्या था उस बजट में? आप आदमी की आवास थी, ऐसा बजट चालीस साथ में पहली बार प्रस्तुत किया गया होगा. मैंने का, गौव में मन्रेगा का मजदूर है, कई भेने हमारी मन्रेगा में मजदूरी इसलिए करती है, कि अपनी परिवार का पालन कौशन हो सके. मेरे पास अधिकारी लाए कि 20 रुपे बढ़ने चाहिए, मैंने बोला नहीं, सीधे 60 रुपे की इतियासिक प्रिंदी हमने मन्रेगा के ग्याड़ी में की. मन्रेगा में जो महें. में जो में. में मन्रेगा में जो में जो लाए कि अएमने प्रिंदी हैं. झाल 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 झाल